तो जन्ता ने भी पूरी ताकत के साथ इनके लिए नो कांफिडन्स गोशित कर दिया कि इस्वर ने विपक्ष को सुझाया और वो प्रस्थाव लेकर आये विपक्ष का अविश्वास प्रस्थाव हमारे लिए शूब होता है भगवान बहुत दयालू है और भगवान की मर्जी होती है कि वो किसी ने किसी के माध्यम से अपनी इच्छा की पूर्ती करता है किसी ने किसी वो माध्यम बनाता है मैं इसे भगवान का आशिरवार मानता हूँ कि इस्वर ने विपश को सुझाया और वो प्रस्थाव लेकर आए 2018 में भी ये इस्वर का ही आदेश था जब विपश के मेरे थाथी अविश्वास प्रस्थाव लेकर के आए थे उस समय भी मैंने कहा था कि अविश्वास प्रस्थाव हमारी सरकार का फ्लोर टेश्ट नहीं है मैंने उस दिन कहा था बलकि यह उनीका फ्लोर टेश्ट है यह मैंने उस दिन भी कहा था और हुआ भी वही जब मतदान हुआ तो बिग पक्स के पांस जितने वोड थे उतने वोड भी वो जमान नहीं कर पाहे थे और इतना ही नहीं जब हम सब जनता के पांस गए तो जनता ने भी पूरी काकत के साथ इनके लिए नो कांफिडन्स गोशित कर दिया और चुनाव में एंडिये को भी ज़्यादा सिटे मिली और भाजपा को भी ज़्यादा सिटे मिली यानि एक तरह से विपक्ष का अविश्वास प्रस्ताव हमारे लिए शूब होता है और मैं आज देख रहा हूं कि आपने तय कर लिया है कि एंडिये और बीजेपी 2024 के चुनाव में पूराने सारे रकॉर्ड तोड़ करके भव्य विजय के साथ चंता के आशिरवात से वापिस आएंगे कर दोड़ कर दोड़ कर दोड़ कि एंडिये और रहा हूं कि एंडिये और बीजेए और भाव जाएंगे